जय माँ इंद्राक्षी, जय अम्बे। इंद्राक्षी धाम के Jyotish Pathshala कार्यक्रम में दर्शकों आप सभी का हम हार्दिक स्वागत करते हैं। आज के दिन जिन जातकों का जन्म दिवस है, मैरिज एनिवर्सरी है, उन सभी को हमारी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं। आइए सारी चीज़ें इसमें हम आपको बताएंगे और आज के इस अंक में हम बात कर रहे हैं आपकी राशि आपके गुण और अवगुण को प्रदर्शित करती है। किसी भी व्यक्ति के व्यक्तित्व को जानना हो, उसकी नेचर को जानना हो, तो आप उसकी राशि का ब्यौरा पढ़ लीजिए, आपको आनंद आ जाएगा। हाँ, जैसे आपके बच्चे हैं, आप सभी अपने बच्चों के बारे में जानना चाहते हैं। छोटा सा बच्चा है, अब यदि उसकी राशि के के बारे में आप पढ़ लेंगे या पढ़ लेंगे तो आपको उस बच्चे की नेचर कैसी रहेगी बहुत कुछ पता लग सकता है। ये चैप्टर स्वतंत्र है, लेकिन बड़ा ही अच्छा चैप्टर है ये। इसकी कुछ बारीकियां मैं आपको बताऊंगा। आइए पहले आज का हम पंचांग देखें। 24 सितंबर सन 2023, दिन रविवार, संवत 2080, भादों का महीना, शुक्ल पक्ष, तिथि नवमी, नक्षत्र पूर्वाषाढ़ा, राहु काल 4:30 से 6, दिशाशूल पश्चिम दिशा। हमारे चार वेद हैं, सभी जानते हैं, और पंचम नेत्रों की उपमा दी गई है पंचम विद्या को, jyotish vidhya को। पांचवा इसको ज्योतिष वेदों का नेत्र कहा गया है। आंख जो देख सके, पहचान सके, ऐसे ही jyotish vidhya में हम किसी को पहचान सकते हैं। जब उसकी कुंडली देखी जा रही होती है, वो व्यक्ति किस प्रकार का है, उसका स्वभाव कैसा है, सारी चीज़ें आप उसकी ये चीज़ें उसकी राशि से पकड़ सकते हो। अब सही मायनों में अपने अपने सबने वर्णन किए हैं, लेकिन जो भारतीय पद्धति है, जो भारतीय विद्या है, jyotish vidhya, जिसे हम वैदिक विद्या कहते हैं, इस विद्या के आधार पर हमने देखा है अगर आप राशि को पकड़ लें तो आप उस व्यक्ति की नेचर को समझ सकते हैं। जैसे ध्यान से समझना, आज का छोटा सा सब्जेक्ट है, जो ज्योतिष प्रेमी है उनके बहुत काम आएगा। राशि कितनी होती है? zodic number 12 होते हैं, 12 राशि होती हैं। लेकिन यहाँ मैं बात कर रहा हूँ वैदिक ज्योतिष के अकॉर्डिंग। कैसे? अब हमारी वैदिक ज्योतिष में हम राशि किसी व्यक्ति की कैसे निकालते हैं, किसी भी व्यक्ति की राशि हम कैसे जानेंगे? एक तरीका यह है, अंक ज्योतिष में या और बहुत सारी विद्याओं में अलग अलग प्रकार से राशियां जानी जाती हैं। जैसे कई बार अप्रैल के महीने में जो जातक जन्म लिए हैं उनकी ये राशि है, डे, डेट के हिसाब से बता रहा हूँ मैं आपको। कुछ लोग और भी किसी पद्धति को फॉलो करते हैं, इतनी तारीख से इतनी तारीख के बीच में जन्मे बच्चों की ये राशि है, लेकिन हम इसको बहुत अच्छा नहीं समझते, मतलब हम इस पर इतना विश्वास हमारा नहीं है। जो हम वैदिक ज्योतिष करते हैं, जो हमारे ऋषि मुनि किया करते थे, उसे वैदिक ज्योतिष कहते हैं। हम राशि को आधार बनाते हैं चंद्र को। कैसे? चंद्रमा एक राशि पर बारह राशि हैं, चंद्रमा एक राशि पर कितने दिन रहता है? करीब दो दिन के हिसाब से। कितने? करीब दो दिन के हिसाब से चंद्रमा एक राशि पर रहता है। जो मार्केट में पंचांग आते हैं, आजकल तो कंप्यूटर में आप देख सकते हैं कि चंद्रमा आज किस राशि पे, जैसे किसी के घर आज बच्चा पैदा हुआ तो आप देखिए चंद्रमा आज किस राशि पे है, दबाइए कंप्यूटर की कीज, तो आपको निकल कर के आ जाएगा। इंटरनेट पे भी देख सकते हो, सारी सर्च करके देखोगे कि चंद्रमा आज इस राशि पे है। तो चंद्रमा जिस दिन जिस राशि पे होता है वही उस व्यक्ति की जन्म राशि होती है। बहुत इफेक्ट डालती है। इसको मैंने बड़ा ही महसूस किया है। आप देखो, आपने ये तो समझ लिया कि चंद्रमा किस राशि पे है, उसकी राशि जान ली। अब जो जो बच्चे बड़े हो गए कैसे पहचानोगे? और बहुत आसान तरीका बता रहा हूँ, पहले भी बताया, पहले समझ लो फिर आगे चलते हैं। आपके घर में अगर बच्चों की कुंडली बनी रखी है तो जो मेन कुंडली का लगन चार्ट होता है, एक कुंडली होती है ना, उसे आप खोल लो, उसमें देखो चंद्रमा कहाँ है। किसी न किसी नंबर्स के साथ चंद्रमा जरूर बैठा होगा, अंक के साथ। चंद्रमा किसी का फोर नंबर में बैठा होगा, किसी किसी भी जातक का व्यक्ति का, किसी का फिफ्थ में, किसी का सेवन्थ में, मतलब वन से लेकर के ट्वेल्थ तक राशियां उसमें भरी होती हैं और किसी न किसी एक ही नंबर में चंद्रमा बैठता है हर व्यक्ति का, अलग अलग तरीके से। तो चंद्रमा जिस नंबर में बैठता है वही नंबर की उसकी राशि होती है। आप ये कैसे पकड़ोगे साहब? बारह राशियाँ होती हैं, बारह राशियों के कर्म को इंटरनेट से निकाल लो कि बारह राशि लिख के ट्वेल्व zodic number, तो उसमें कर्म वाइज आएंगे वो one two three four five six seven eight up to twelve. तो वो नंबर ऐसे ही रहेंगे, वो कभी चेंज नहीं होते। यानी कि वन नंबर के साथ जो राशि लिखी होगी मेष, वो जू की तू रहेगी। दो के साथ कौन सी लिखी होगी? वृषभ, टॉरस, वो हमेशा दो नंबर की राशि टॉरस ही होगी। यानी कि आपकी कुंडली में जहाँ दो नंबर लिखा है समझ जाओ वो टॉरस राशि है, वृषभ राशि है। जहाँ तीन लिखा है वो कौन सी हो गई? वो हो गई मिथुन, जेमिनी। वो आप वहाँ से निकाल सकते हो, आपके पास विषय सूची होती है। नहीं तो मैं आपको भी एक सेकंड में बता दूंगा, आप बाद में वीडियो को आराम से सुन के नोट कर लेना, ठीक है।
अब इतनी बात समझ में आ गई हमें एक से लेकर बारह तक कौन सी राशि का कौन सा नंबर होता है वो हमें पता लग गया। अब आपकी कुंडली है सामने, उसमें देख लो किस नंबर में चंद्रमा रखा है, वहाँ पर स्थित है, वो ही उस व्यक्ति की राशि होती है। ओके, क्लियर? और मैंने कैसे पहचाने अपनी राशि को, ये एक अलग वीडियो बनाई हुई है, आप उसे सर्च कर लेना, बहुत आसानी से पूरा उसमें चार्ट के माध्यम से मैंने समझाया है, आप वो देख लेना। ठीक है, बहुत बड़ी बात नहीं है, आप बहुत लोग नए हैं, थोड़ा होश पोश दिमाग में हो रहा हो, सब कुछ सरल है, बहुत ईजी है, समझोगे तो जानोगे ना। अच्छा, अब आप पहले वो नंबर भी लिख लो जैसे मैं बता रहा था, फिर आगे बढ़ूंगा। एक नंबर के सामने लिखो मेष, दो के सामने लिखो वृषभ, तीन के सामने लिखो मिथुन, चार के सामने कर्क, पाँच के सामने सिंह, छः के सामने कन्या, सात के सामने तुला, आठ के सामने वृश्चिक, नौ के सामने, नाइन के सामने धनु, दस के सामने मकर कैप्रिकॉर्न, ग्यारह के सामने कुंभ, बारह के सामने मीन। तो बारह नंबर किसका हुआ? मीन का। ग्यारह नंबर किसका हुआ? कुंभ का। दस नंबर किसका हुआ? मकर का। नौ नंबर किसका हुआ? धनु का। आठ नंबर किसका हुआ? वृश्चिक का, स्कॉर्पियो। Very simple. एक नंबर किसका हुआ? मेष का। तो ऐसे हमने अब पकड़ लिया सारी बातें। और आप, आपके बच्चे की यदि कुंडली नहीं भी बनी है, नेट पे बना लीजिए, आजकल तो सबके पास सॉफ्टवेयर है। सिंपल सा आपने कुंडली बनाई, देखो चंद्रमा किस नंबर के साथ बैठा है, वो उसकी जन्म की राशि हो गई। ओके, चलो आगे बढ़े। अब राशि से एक व्यक्ति का नेचर कैसे पकड़ा जाता है? मिसाल के तौर पे किसी का चंद्रमा पांच अंक के साथ लिखा है तो पांचवी कौन सी राशि होती है? सिंह। यस, उस व्यक्ति की जन्म की सिंह राशि हो गई। सिंह किसको कहते हैं? शेर को कहते हैं। शेर के क्या गुण होते हैं? आप मानो ना मानो, ध्यान से अगर उसकी रियल कुंडली बनी है ना, कुंडली गलत भी हो जाती है कई बार, टाइम आप गलत दे देते हैं, कुछ गलत हो जाता है, डेट ऑफ बर्थ कंफ्यूजन में डाल देते हैं, तो कुंडली गलत बन जाएगी। रियल यदि टाइम आपको याद है, रियल डेट ऑफ बर्थ सही पता है ना, तो अगर वो सिंह लगन का जातक है, उसकी ये चीज़ें शेर की तरह ये उठी हुई होंगी, सिंह की तरह होगा, बहादुर होगा, वीर होगा। हाँ, और जैसे शेर झपट्टा मारता अपने शिकार पे, शत्रु टिकेगा नहीं ऐसे व्यक्तियों के सामने। तो आज मैं अलग अलग राशि की विशेषता तो यहाँ नहीं बताने आया हूँ, लेकिन एक आपको टॉपिक समझाने आया हूँ, एक बात समझाने आया हूँ कि राशि से व्यक्ति की नेचर समझ सकते हो। जैसे मुझे जानना है मेरा बेटा है, अब मेरे बेटे की ये राशि है तो इसकी स्वभाव कैसा होगा, वो स्वभाव जीवन भर रहता है। हाँ, ये ध्यान रखना। अगर रियल आपने वैदिक ज्योतिष के हिसाब से उसका चार्ट बनाया जिंदगी भर उस बच्चे की तासीर वही रहेगी। हाँ, अब जैसे कर्क है, केकड़ा, जैसे केकड़ा कहते हैं, बहुत लोगों का लगन भी वही होता है, राशि भी वही होती है, कई बार लगन में ही चंद्रमा बैठ जाता है, वो भी मैंने अलग सारी वीडियो बनाई हुई है, कभी आप सुनिए देखिए। केकड़ा, केकड़ा कई बार कुछ अन्न की चीज़ें भी अपने पैरों में फंसा करके आपको चलता हुआ दिखाई देगा। केकड़े के मन में ये रहता है कि कई बार समुद्र में कोई तेजी गर्मी आ गई और हम कहीं दब गए या कुछ हो गया तो हमारे पास भोजन का इंतजाम रहेगा। हाँ, अब राशि क्या है? नंबर चार, कर्क, कैंसर। तो जिन जातकों की जन्मजात कैंसर राशि होगी वो आने वाले समय के लिए अन्न धन जुटा करके रखते हैं, उनका ये स्वभाव होता है। अब हाँ, लाखों करोड़ों लोग हैं एक राशि के, तो कई बार क्या होता है कुछ का नहीं भी होता। उसका कारण क्या होगा, या तो उनकी राशि पे किसी खराब ग्रह की दृष्टि पड़ रही होगी या कुछ ना कुछ ऐसा योग होगा, नहीं तो उन लोगों में ये उनकी सिफत होती है, उनकी ये अंदर की विशेषता होती है। धनु, धनु राशि वाले थोड़े शंकालु, शर्माने वाले और साथ में कहीं ना कहीं भगवान से जुड़े हुए अनन्य उनके तार होते हैं, ऐसा उनकी पहचान होती है। मेष राशि है, किस मेष किसको कहते हैं, किसको कहते हैं मेष? मेष कहते हैं मेढ़ा को। आप मेष राशि का आप साइन देखिए, उसका चित्र देखिए मेष राशि का, मेढ़ा ऐसे सींग मुड़ा हुआ, पहाड़ी मेढ़ा होता, सींग मुड़ा हुआ होगा और ये जो उसका फोरहेड होगा, मस्तक होगा, आगे ऐसे होता, यानी कि मेढ़ा कहाँ से मारता है व्यक्ति को, कहाँ से मारता है, आपस में टक्कर मारता है, ऐसे टक्कर मार, देखें मेढ़े की लड़ाई देखिए, ऐसे मेढ़ा टकराता है आपस में, सिर से वार करता है। तो जिसकी मेष राशि होगी वो दिमाग की, दिमाग की खाएगा, दिमाग की चोट मारेगा किसी को। आप देखो कि किसी की मेष राशि है तो देखो अपनी राशि, हम गलत कह रहे हैं तो, यानी कि दिमाग के विचारों से वो शत्रु का सामना कर लेता, इतना बहादुर होता, और उसका दिमाग हर समय चलता रहेगा, घूमता रहेगा, कुछ ना कुछ चलता रहेगा उसके दिमाग में। मेष राशि वाले के दिमाग उसका सोते हुए भी मतलब कुछ ना कुछ प्लानिंग उसकी बन बनी रहती है। कैसा लग रहा चैप्टर? बढ़िया लग रहा ना? ऐसे ही और भी बहुत सारी विशेषताएं अलग अलग राशि की। अब वो ये ना, काम बहुत होता है, कभी अब जैसे धार्मिक तीज त्यौहार चल रहे हैं उनके बारे में बताना होता है, तो बहुत सारी चीज़ें। तो आज मैंने आपको मोटा माटी ये समझाया है कि जो राशि होती है ओरिजिनल राशि, हमेशा मानना वैदिक ज्योतिष के आधार पर और चंद्र के आधार पर, जो आपकी, आपके बच्चे की, बेटी की, बेटा की, किसी की भी, दामाद की, किसी की भी, जैसे कई बार हम रिश्ता करते हैं तो हम देखते हैं भाई दामाद साहब की नेचर कैसी है, कोई आपको बताएगा नहीं, कोई अपने अंदर क्या गुण है अवगुण जल्दी से नहीं बताता, राशि से पकड़ लोगे आप।
तो इसके लिए अब कौन सी राशि का क्या गुण होता है, क्या अवगुण होता है, एक से लेकर बारह तक के, तो देखो भैया अभी समय नहीं है, कभी समय रहा, फुर्सत रही तो मैं वो गुण और अवगुण और उनकी नेचर कैसी होती है वो मैं आपको कभी बारह के बारह एपिसोड, देखो आगे जगदम्बा की क्या इच्छा होती है वो आपको बताऊंगा। लेकिन फिलहाल के लिए आपको मैंने चैप्टर समझा दिया है, समझ के देखो, जो ज्योतिष प्रेमी है बहुत काम आएगा। और अब ये लें कहाँ से आप, जब तक मैं नहीं बता रहा हूँ तब तक आप वेट थोड़ी करेंगे। कहीं से भी इंटरनेट से, कहीं से भी मेष राशि का गुण अवगुण, लेकिन किसी अच्छी उससे, अच्छी सॉफ्टवेयर से, किसी अच्छे से अच्छे से पता लगेगा। ये नहीं कि कोई चलता फिरता नहीं बात, कोई अच्छा, कोई अच्छी बुक आपके पास हो, अच्छे किसी राइटर की बुक आपके पास हो, तो उसमें आपको बारह की बारह राशियों के गुण अवगुण मिल जाएंगे। बाकी हमसे अगर जानना चाहते हैं थोड़ा सा इंतजार कर लीजिएगा, भविष्य में आने वाले समय में आपको हम बताने का प्रयास करेंगे। आइए साथ को समय चला आज की ध्यानमाला का। आज की ध्यानमाला में जुड़ते हैं हम भगवान भैरव जी से, और भगवान भैरव अपनी कृपा बरसाएं, आप सबके विघ्न दूर हों।
ॐ करकलितकपाला कुण्डली दण्डपाणिस्तरुणतिमिरनीलो व्यालयज्ञोपवीति क्रतुसमय सपर्याद् विघ्नविच्छेद हेतुर्जयति बटुकनाथा सिद्धिदा साधकानां। जयति बटुकनाथा सिद्धिदा साधकानाम्। ॐ देव्यराज्यसेव्यमान पावनाग्रिपङ्कजं व्यालयज्ञसूत्रमिन्दुशेखरं कृपाकरं नारदादियोगवृन्दिवन्दितं दिगम्बरं काशिकापुरादिनाथ कालभैरवं भजे। भानुकोटिभास्वरं भवाब्धितारकं परं नीलकण्ठमीप्सितार्थदायकं त्रिलोचनं कालकालमम्बुजाक्षमक्षशूलमक्षरं काशिकापुरादिनाथ कालभैरवं भजे। शूलटङ्कपाशदण्डपाणिमादिकारणं श्यामकायमादिदेवमक्षरं निरामयं भीमविक्रमं प्रभुविचित्रताण्डवप्रियं काशिकापुरादिनाथ कालभैरवं भजे। भुक्तिमुक्तिदायकं प्रशस्तचारुविग्रहं भक्तवत्सलं स्तमस्तलोकलोकविग्रहं भूतसङ्गनायकं विशालकीर्तिदायकं काशीवासलोकपुण्यपापशोधकं विभुं नीतिमार्गकोविदं पुरातनं जगत्पतिं काशिकापुरादिनाथ कालभैरवं भजे। काशिकापुरादिनाथ कालभैरवं भजे।
कवच बना लें, ध्यान करें, भगवान बटुकनाथ जी का शुभ आशीष सबके ऊपर बरस रहा है। ओम बोलते हुए नेत्र खोलें, सामान्य हो जाए। ऐसी छोटी छोटी जानकारी और पूरी गंभीरता के साथ जानकारी जानने के लिए आप हमारा ये मुख्य चैनल जो है उसे ज़रूर सुनिए। हमारे नाम से है Prof.Dharmender sharma, और एक चैनल हमारा और है इंद्राक्षी धाम। अभी तो फ़िलहाल करीब करीब सेम सी वीडियो जाती हैं दोनों पे, लेकिन आने वाले समय में आपको बहुत कुछ मिलने वाला है। आप यूं ही हमारे साथ प्रेम पूर्वक जुड़े रहिएगा। स्वस्थ रहें, सुखी रहें। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। जय जय अम्बे।
तो आपने एक हमको ग्यारह लौंग और बजरंग बाण की बात की थी, तो मैंने अपने पोते के लिए, मतलब पोता जो है मेरा हमेशा जब भी कहीं बाहर निकलता था, बहुत चुलबुल टाइप का है, तो उसको हमेशा कुछ न कुछ होता, रात भर रोता था। अच्छा। लेकिन वो ग्यारह लौंग को ग्यारह बार मैंने वो किया और ग्यारह दिन तक किया और एक इक्कीस दिन है, उसके बाद से अभी तक तो वो कभी घूमने जाता है तो उसको कुछ नहीं होता है।
किसी भी समस्या के समाधान के लिए मिले प्रसिद्ध hasth rekha एवं vastu विशेषज्ञ Prof.Dharmender sharma जी से। नोट: शिविर में भाग लेने हेतु एवं व्यक्तिगत रूप से मिलने के लिए कॉल करने का समय सुबह दस बजे से शाम छह बजे तक। हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।